अस्सलाम वालेकुम and hello everyone, welcome back to my channel. और ये ना अदनान का जिस दिन बर्थडे था ना, ये उसी दिन का ब्लॉग है। और उस दिन ना मेरी बहन का टीचर्स डे भी था कॉलेज में, तो उसने बोला ना कि मुझे साड़ी पहना दीजिए। तो मैं ना बस ट्राई की थी, साड़ी मुझे बिल्कुल नहीं आता पहनाने, बट फिर भी मैंने ट्राई किया अपना, क्योंकि साड़ी ऐसा झमेला लगता है ना कि मैंने कभी सीखा भी नहीं और मुझे आता भी नहीं करने, फिर भी मैंने ट्राई की थी। और कैसा पहनाई आप लोग बताइएगा ज़ोर से कमेंट में। उसके बाद मैं ना खाना बनाने लग गई थी, क्योंकि मुझे ना बाहर बांटना था और हम लोगों ने कुछ ज़्यादा सेलिब्रेशन नहीं किया था। बस मैं सोची थी ना खाना बना करके मैं बाहर बस बांट दूँगी फ़कीरों को, बस इतना ही की थी और कुछ ख़ास नहीं हुआ था। बस यहाँ ना मैं पानी के चावल के लिए ना पानी चढ़ा दी थी, तो इसमें सारे गरम मसाले वगैरह डाल दिए थे, जिसमें शाह ज़ीरा, लौंग, बड़ी इलायची, दालचीनी, धनिया की पत्ती, पुदीने की पत्ती, मिर्ची, नींबू, मतलब जो भी पड़ते ना वो सारे ऐड कर दिए थे। और उसके बाद यहाँ पे ना फ्राई में करने लगी थी अनियन, अनियन फ्राई करके मुझे निकालना था, वो मैं ऐड करूँगी चिकन में। और आज मैं सोची ना कुछ डिफरेंट और मसालेदार एकदम चटपटा सा बिरयानी बनाऊँगी। मैं नॉर्मली ना ज़्यादा तामझाम नहीं करती हूँ बिरयानी में, बट आज कुछ ख़ास दिन था तो मैं सोची कुछ अच्छा से बनाती हूँ मैं। तो यहाँ बस चावल हो गए, मतलब बॉईल करने के लिए मैं डाल दी थी, जैसे पानी थोड़ा सा बॉईल हो जाता है ना फिर मैं चावल ऐड कर दी। उसके बाद चिकन यहाँ ले लूँगी, चिकन को मैरिनेट कर दूँगी कुछ देर के लिए। और यहाँ चिकन ना आप बिरयानी के लिए बहुत अच्छे पीसेस लेना, मतलब बड़े बड़े पीस लेना। यहाँ पे मेरे ना मतलब नॉर्मल साइज़ के पीस आ गई थी, जो ना दम के बाद ना टूट जाता है अक्सर, तो थोड़ा बड़े साइज़ का रहने से ना नहीं टूटता है। तो यहाँ मैंने इसको मैरिनेट कर दूँगी, जिसमें मैंने टमाटर, धनिया की पत्ती, पुदीने पत्ती, नींबू वगैरह डाल दी थी। फिर दही और जो फ्राई की हुई थी अनियन है उसको अच्छे से क्रश करके डालना है। फिर उसमें मैंने नमक डाला है, थोड़ा सा ज़ीरा पाउडर, मिर्ची पाउडर और हल्दी मैं थोड़ा सा ऐड करती हूँ, आपका मन है तो डालें, वरना फिर एक स्किप कर दें। फिर वहाँ पे मैं ना भर भर के गरम मसाले ऐड करती हूँ। मैं ना बिरयानी में नमक और गरम मसाले ना बहुत ज़्यादा ऐड करती हूँ। मैंने चावल में भी बहुत ज़्यादा ही नमक ऐड किए हैं। यहाँ पे अदरक लहसुन का पेस्ट और आलू बुखारे, ये सारा स्पाइसेस डाल करके मैं इसको अच्छे से मिक्स करूँगी। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ना और ज़्यादा तीखा कर सकते हैं। और यहाँ पे ना जो चावल बन गए थे ना मेरे, तो उसको मतलब पसा दी थी मैं। उसके बाद उसी पतीले में ना ऑयल डाल करके मैं यहाँ पे चिकन डाल दूँगी। मैं नहीं दिखाई थी पूरा क्योंकि <laughs> उस टाइम ना अदनान बहुत परेशान कर रहा था। ये सारा कुछ ना मुझे एक साथ ही मैनेज करना पड़ता है। मैं स्टैंड लगा के ना मैं फिर मतलब दिखला दिखला नहीं सकती हूँ कि मैं कैसे कर रही हूँ, क्योंकि मुझे एक तरफ ना पसाना भी था। यहाँ चावल भी हो चुका था ना नाइन्टी परसेंट, मतलब आपको बहुत ज़्यादा नहीं कुक करना है, थोड़ा सा एक कनी रह जाए ना तो फिर छोड़ देना आपने, क्योंकि ये दम में भी पक जाएगा चावल। तो मैं पसा ही रही थी उतना मैं वो भी परेशान कर रहा था, तो उसको लेके ही मैं कर रही थी, इस वजह से मैं दिखा नहीं पाई, क्योंकि दोनों चीज़ एक साथ पॉसिबल नहीं है। तो यहाँ चिकन हो चुका था, मैंने इसमें थोड़ा सा फूड कलर भी डाल दिया था। थोड़ा सा ग्रेवी वाला रहना चाहिए, मतलब थोड़ा पानी जैसा, बहुत ज़्यादा नहीं करना, मतलब थोड़ा बहुत रहना चाहिए जो अंदर से ना जलेगा। मुझे इस तरह का ही ज़्यादा अच्छा लगता है। आपको अगर ग्रेवी नहीं चाहिए तो आप बिल्कुल भी मतलब उसको अच्छे से सुखा करके भी ना बना सकते हैं।
तो यहाँ पे ये हो गया था, मैंने ऑयल मतलब आलू बॉईल करके पहले से निकाली रखी थी, वो डाल दी पहले नीचे में आलू को बॉईल, बस नमक और कलर डाल के बॉईल कर देना है। उसके बाद नीचे वो डाल दी, उसके ऊपर से मैंने सारा चावल ऐड कर दिया। जो भी उसके गरम मसाले थे ना वो मैं निकाल देती हूँ, क्योंकि मुँह में आता है ना तो फिर वो अच्छा नहीं लगता है। तो जितना निकल सकता है, मैं जो सामने सामने मुझे दिखा सामने से वो सारा मैंने निकाल दिया। उसके बाद इसमें कलर, दूध, जो उसके ऊपर का मटेरियल लगता है ना वो सारा मैं ऐड कर दूँगी। अभी इसमें मैंने कलर ऐड कर दिया है, फिर ऊपर से दूध डाल दूँगी। और जो पानी निकाल के रखती हूँ ना मैं हमेशा ही, मतलब चावल जब स्ट्रेन करने आप जाए ना तो उससे पहले थोड़ी सी पानी पहले से निकाल के रख ले, तो वो मैं निकाल दी थी और उसके बाद ही ना ऊपर से मैं वही ऐड कर देती हूँ, उससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और यहाँ पे जो दूध था ना वो उसको बॉयल वॉयल नहीं की थी, मैं ऐसे ही ऐड कर देती हूँ। फिर इसके ऊपर से गार्निशिंग के लिए धनिया की पत्ती, पुदीने पत्ती और जो प्याज था ना अनियन में फ्राई की थी उस थोड़ा सा रहने दी थी और टमाटर वगैरह डाल दी ऊपर से। दम लगा दूँगी इसको अच्छे से ना, कोई कॉटन क्लोथ्स डाल करके आप इसको अच्छे से दम लगा दें। और ऊपर से मैं कुछ भारी रख दूँगी ताकि ये ना अच्छे से दम हो सके, और मतलब भारी रख देने से ना ये इसका स्टीम बाहर नहीं निकल पाता है। तो यहाँ पे जो ये होता है ना लोड़िया, वो मैं लगा दी थी ऊपर से। उसके बाद दम पे चढ़ाने के बाद यहाँ इन लोग के कपड़े निकाल रही थी क्योंकि रेडी कराना था, और ये उसकी फूफी भेजी थी तो सोचा यही पहना देती हूँ दोनों को। आ, उसकी फूफी ने भेजा है तो दोनों का बर्थडे मतलब दोनों के लिए आया था, अनस का बर्थडे नहीं अदनान का है, बट दोनों के लिए आता है, कुछ भी आता है, उनकी फूफी लोग कुछ भी भेजती है, दोनों का ही भेजती है, तो फिर उसको भी रेडी करा दी थी। और यहाँ इसका थोड़ा सा वीडियो ले ली थी, ये चल के दिखा रहा है, अभी थोड़ा थोड़ा चलना स्टार्ट कर दिया ये वन ईयर में, मतलब उससे पहले ही चल रहा था थोड़ा बहुत, अभी थोड़ा ज़्यादा अच्छा से चलने लगा है। उसके बाद यहाँ हमारा बिरयानी भी रेडी हो चुका था। मैंने इसको ना कम से कम आधा घंटा तो दम पे लगाया ही था, और उसके बाद 10 से 15 मिनट ना ऐसे ही छोड़ दी थी, मतलब गैस ऑफ करने के बाद छोड़ दी थी इसको। कुछ देर आपने इसकी स्टीम में ही छोड़ दें, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। और ये देखिए मेरा मतलब बिरयानी बहुत ही अच्छा था, चावल भी खिले खिले थे, बट जो अंदर का जो ये है ना मतलब चिकन जो है ना वो ज़्यादा ही ये हो गया था, पक गया था, इस वजह से थोड़ा सा चूर हो गया। इसलिए मैं बोली थी आपको स्टार्टिंग में थोड़ा चिकन ना मतलब बड़े साइज़ का ले, ताकि वो ना चूर ना हो सके। मेरा मीडियम साइज़ का ले आई थी मेरी बहन। उसके बाद मैं यहाँ पे सबके डब्बे निकालने लग गई थी, और स्टैंड रखने से ना यही होता है मेरे मेरे साथ, मतलब अनस आके ना बहुत परेशान करता है, तो वो वही लेकर के ना वीडियो करने लगा, इसलिए मैंने स्टैंड लगाती ही नहीं हूँ, ट्राइपॉड वगैरह बहुत प्रॉब्लम होता है दोनों के साथ लेकर के ना वीडियो करना। तो यहाँ मैंने डब्बे निकालने लगी थी सबको भेजने के लिए बाहर, तो जितने लोगों को डालना था ना मैंने सबका पैक कर दूँगी यहाँ पे, सबका निकाल निकाल करके। और ये दोनों ही मुझे ना <laughs> आ करके बार बार छू रहे थे, परेशान कर रहे थे। घर में कोई था भी नहीं और अकेला दोनों चीज़ मैनेज करना बहुत मुश्किल होता है, बट अल्हम्दुलिल्लाह से हो जाता है, किसी तरह भी कर लेती हूँ मैं। इसलिए मेरा ना मतलब कुछ कुछ क्लिप रह जाता है, क्योंकि मैं ना सारा चीज़ कैप्चर नहीं कर पाती हूँ, क्योंकि वो अनस आके कभी अदनान आके ना स्टैंड छू छा करने लगता है और अभी भी वही कर रहा था वीडियो, आप देख सकते हैं, आपको समझ में आ रहा होगा वीडियो से ही, क्योंकि इधर उधर टच कर रहा है, कभी इधर ले जा रहा है, कभी उधर ले जा रहा है, तो आपको समझ में आ रहा होगा। और यहाँ बस शाम का वक्त हो चुका था तो इसके पापा ना लेकर आ गए थे इसके लिए, शायद से बोले ना इसको लगा दो, और ये लगाने वाला है इतना छोटा बच्चा, और ये ना लगाना ही नहीं चाह रहा था, बार बार निकाल दे रहा था, बहुत मुश्किल से लगाए थे। हम लोगों ने बहुत अच्छा सेलिब्रेशन नहीं किया था और करना भी नहीं चाह रहे थे, बस बच्चों लोगों की ज़िद थी और बहुत लोग ने बोला कि कर लेते हैं क्योंकि छोटा मोटा तो घर में कर सकते, बस घर के ही आदमी थे हम लोग, चार पांच लोग, उससे ज़्यादा और कोई नहीं था। बस एक केक आया था अदनान का लिए और मेरा भी बर्थडे था, तो हम लोगों ने बोला था ना साथ में ही सेलिब्रेशन सेलिब्रेट करेंगे, क्योंकि मेरा थोड़ा एक दिन मतलब दो तीन दिन का ना गैप है आगे पीछे, तो उसके पापा ने बोला था कि साथ में ही सेलिब्रेशन हो जाएगा। और ये देखिए मेरे लिए क्या लेकर आए थे, बोले ना तुम भी पहन करके ये वाला ना आ, मतलब केक कटिंग करना। मैं बोली बच्ची थोड़ी ना हो ये पहनूंगी, मतलब कुछ भी बच्चा वाला काम मुझसे करवाना चाह रहे थे, बट मैंने नहीं पहना और मैं ऐसी कटिंग की थी। ये मेरा एक्चुअली थोड़ा पहले का ब्लॉग है, मैं सोची इसी में ऐड कर देती हूँ। बस यही था मेरा छोटा सा ब्लॉग, I hope आपको अच्छा लगा होगा। लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।